हेलो दूस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं अच्छे होंगे तो दूस्तों आज हम बात करने वाले 20 बहुत ही महत्पूर्ण सवालों के बारे में यदि आप इन सवालों को जानते होगे तो नीचे कॉमेंट करके उसका जवाब जुरूर बताएं सवाल नमबर एक किस देश में सबसे कम फांसी की सजाद दी जाती है आपका ओप्शन है ए पाकिस्तान भी भारत सी अमेरिका बी जर्मनी आपका सेही जाओफ होगा B. भारत जी हाँ दोस्तों भारत देश में सबसे कम फांसी की सजाद दी जाती है स्वाल नमबर दो भारत में कितना परतिसत भाग पर खेती की जाती है आपका ओप्शन है A. 51 परतिसत B. 55 परतिसत C. 78 परतिसत D. 90 परतिसत आपका सेही जाओफ होगा A. 51 परतिसत जी हाँ दोस्तों भारत में 51 परतिसत भूमी पर खेती की जाती है स्वाल नमबर तीन सबसे कम पेड़ पौधे किस राजिय में है आपका ओप्शन है A. उत्राखंड B. महराश्टर C. राजस्थान D. हिमाचल परतिस आपका सेही जाओफ होगा D. हिमाचल परतिस जी हाँ दोस्तों सबसे कम पेड़ पौधे हिमाचल परतिस में है सवाल नमबर चार ऐसी कौन सी पक्षी है जो अपना रंग बदल सकती है आपका ओप्शन है A. कोयल B. सुरकव C. मोर D. कभूतर आपका सेही जाओफ होगा B. सुरकव जी हाँ दोस्तों सुरकव पक्षी अपना रंग बदल सकती है सवाल नमबर पाँच किस दिस में एक भी गाय नहीं है आपका ओप्शन है A. अमेरिका B. फ्रांस C. सीरिया D. ऐस्ट्रेलिया आपका सेही जाओफ होगा C. सीरिया जी हाँ दोस्तों सीरिया देश में एक भी गाय नहीं पाई जाती है सवाल नमबर छो पहलवानों का सहर किस सहर को कहा जाता है आपका ओप्शन है A. जोधपूर B. कोलहापूर C. पिंक सिटी D. गोल्ड सिटी आपका सेही जाओफ होगा B. कोलहापूर जी हाँ दोस्तों पहलवानों का सहर कोलहापूर को कहा जाता है सवाल नमबर साथ किस देश में सबसे ज़्यादा गर्मी होती है आपका ओप्शन है A. भारत B. अमेरिका C. इजराइल D. लीबिया आपका सेही जाओफ होगा D. लीबिया जी हाँ दोस्तों लीबिया देश में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है सवाल नमबर आठ किस जानवर का दूद पीने से नसा होता है आपका ओप्शन है A. सेरनी B. मदाहाथी C. भैस D. गाय आपका सेही जाओफ होगा B. मदाहाथी जी हाँ दोस्तों मदाहाथी का दूद पीने से नसा होता है क्योंकि इसके दूद में अलकोहॉल की मातरा पाई जाती है सवाल नमबर नौ इंडोनेसिया की मुद्रा का नाम क्या है आपका ओप्शन है A. रुपिया B. डॉलर C. रियाल D. युवान आपका सेही जाओफ होगा A. रुपिया जी हाँ दोस्तों इंडोनेसिया की मुद्रा का नाम रुपिया है सवाल नमबर दस सलमान खान का जन्ब भारत के किस राजी में हुआ था आपका ओप्शन है A. बिहार B. मिघालय C. महाराष्ट्र D. मध्यप्रदेश आपका सेही जाओफ होगा D. मध्यप्रदेश जी हाँ दोस्तों सलमान खान का जन्ब मध्यप्रदेश में हुआ था सवाल नमबर 11 सबसे ज़्यादा जील की इस देश में है आपका ओप्शन है A. भारत B. फिनलेंड C. अमेरिका D. जापान आपका सेही जाओफ होगा B. फिनलेंड जी हाँ दोस्तों फिनलेंड देश में सबसे ज़्यादा जील है सवाल नमबर 12 दुनिया भर में कुल कितनी भासाए बोली जाती है आपका ओप्शन है A. ग्यारो सो B. दोहजर साथ C. छोहजर आट सो नौ D. चारहजर नौ सो आपका सेही जाओफ होगा C. छोहजर आट सो नौ जी हाँ दोस्तों दुनिया भर में कुल छोहजर आट सो नौ भासाए बोली जाती है सवाल नमबर 13 हाथी के नौजाद सीसू का वजन कितना होता है आपका ओप्शन है A. दस किलो B. पीस किलो C. असे किलो D. सो किलो आपका सेही जाओफ होगा D. सो किलो जी हाँ दोस्तों हाथी के नौजाद सीसू का वजन सो किलो होता है सवाल नमबर 14 कौन सा जानवर तीन साल तक खड़ा रह सकता है आपका ओप्शन है A सेर्प B घोड़ा C बैल D हाथी आपका सरीज ओफ होगा B घोड़ा जी हाँ दोस्तों घोड़ा एक ऐसा जानवर जो तीन साल तक खड़ा रह सकता है स्वाल नमबर 15 बिलिया कितनी उचाई तक खड़ सकती है आपका ओप्शन है A 30 फीट B 10 फीट C 2 फीट D 60 फीट आपका सरीज ओफ होगा A 30 फीट जी हाँ दोस्तों बिलिया 30 फीट तक खड़ सकती है स्वाल नमबर 16 कच्चुआ का जीवन कल कितने वर्ष का होता है आपका ओप्शन है A 50 फ्रस B 78 फ्रस C 1500 फ्रस D 265 फ्रस आपका सही जब होगा C. डेर्ट सवर्स जी यहां दोस्तों कच्छुवा का जीवन का डेर्ट सवर्स का होता है स्वाल नम्बर 17 ताज महल की उचाई कितनी है आपको ओप्शन है A. 73 मीटर B. 80 मीटर C. 100 मीटर D. 125 मीटर आपका सही जब होगा A. 73 मीटर जी यहां दोस्तों ताज महल की उचाई 63 मीटर है स्वाल नम्बर 18 ताज में लाल रंग का हंस कहां पाये जाता है आपको ओप्शन है A. इटालियन B. कमबोडिया C. इजिप्ट D. ग्रीक आपका सही जब होगा B. कमबोडिया स्वाल नम्बर 19 किश देश के लोग कुट्टे का दुद पीते हैं आपका ओप्शन है A. चीन देश B. जापान देश C. मोनो देश D. ब्रीटेन देश आपका सही जब होगा C. मोनो देश जीन दोस्तों मोनो देश के लोग कुट्टे का दुद पीते हैं सवाल नम्बर 20 किश देश के लोग सबसे ज़्यादा आइस्क्रीम खाते हैं आपका ओप्शन है A. अमेरिका B. इंडोनेसिया C. जर्मनी D. साउथ कोरिया आपका सही जब होगा A. अमेरिका जीन दोस्तों अमेरिका देश के लोग सबसे ज़्यादा आइस्क्रीम खाते हैं तो दोस्तों उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं इसके एगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग जय भारत झाल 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 1